नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पे आप लोग के लिए हैंड नोट्स तैयार किया गया है। आज हम लोग हैंड नोट्स का एक रिव्यू जो है आप लोग के सामने लेके आए हैं, जिसमें कि आप लोग को मालूम चल सके कि कैसे नोट्स बनाए जाते हैं या फिर जो नोट्स तैयार किए गए हैं वो कैसे जो है आपको मिल सकते हैं, या हैंड नोट्स जो हमारे यहाँ दिया जा रहा है वो कैसा है, सारा कुछ आपको आज हम यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाले हैं। और आप सभी से देखिए यहाँ पे थोड़ा सा जो है मतलब आपको धूमिल टाइप्स लग रहा है, तो ये जो है आप कह सकते हैं कि ये कैमरे से जब भी मतलब इसको खींचा गया है तो वो अभी यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है, लेकिन जब आप पीडीएफ लेंगे तो वहाँ पे अच्छी तरीके से आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले ये जो पीडीएफ है या हैंड नोट्स है ये सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी इलेक्ट्रीशियन के बच्चे हैं। देख लीजिए यहाँ पे आपके सामने सेल और बैटरी का जो यहाँ पे बनाया गया है हैंड नोट्स। तो यहाँ पे देखिए बोला क्या गया है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन कन्वर्ट करता है या बदलता है, तो सेल और बैटरी करती है, ये आपको ध्यान देना है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ठीक है। उसके बाद देखिए विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में लाउड स्पीकर बदलता है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। फिर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है, जनरेटर, जिसे हम लोग जनरित कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने यहाँ पे बोला गया है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है, मोटर बदलता है, ये आपको ध्यान देना है। फिर यहाँ पे पूछा क्या गया है कि धारा के चुंबकीय प्रभाव जनरेटर मोटर कम करती है, ये आपको ध्यान देना है, जनरेटर जो मोटर होता है वो कम करती काम करती है, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ धारा का ऊष्मीय प्रभाव हीटर, ब्लोअर आदि काम करते हैं, तो ये भी देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे बनाया गया है कि धातु ऋणात्मक टर्मिनल से कैथोड को जोड़ता है, तो जो धातु होता है वो ऋणात्मक टर्मिनल से कौन जोड़ता है, कैथोड को जोड़ता है। फिर धातु धनात्मक टर्मिनल से एनोड को जोड़ा जाता है, जो धातु होता है उसे हम लोग धनात्मक टर्मिनल से एनोड को जोड़ते हैं, ये आप देख सकते हैं। फैराडे का जो पहला नियम होता है वो M बराबर ZIT होता है, ये यहाँ पे नोट्स में बताया गया है। फिर फैराडे का जो दूसरा नियम होता है M1 M2 बराबर M2 Z Z one, ऐसे करके जो है यहाँ पे दिया गया है। फिर देखिए लेड एसिड बैटरी में 25% अम्ल और प्लस जो है 75% पानी होता है लेड एसिड बैटरी में, ये आपको यहाँ पे देखना है। तो सेल और बैटरी को जो है एक्सप्लेन किया गया है। फिर उसके बाद लेड एसिड बैटरी पूर्ण क्षमता 100% होता है और लेड एसिड बैटरी जो सामान्य क्षमता होता है वो यहाँ पे जो है 90% दिया गया है। तो कहने मतलब ये फ्रेंड कि ये सभी चीज़ों को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने दिया क्या गया है कि सीसा अम्ल की वाट घंटा दक्षता क्या होती है, ए एच होती है पचासी परसेंट से पंचानवे परसेंट तक होती है। उसके बाद आगे देखिए नया चैप्टर जो दिया गया है डीसी जनरेटर। डीसी जनरेटर में यहाँ पे क्या बोला गया है कि डीसी जनरेटर निम्न ब्रश घर, यहाँ पे ब्रश घर्षण के गुणांक होते हैं तो जीरो दशमलव पैंतीस परसेंट तक होता है। फिर यहाँ पे फैराडे लेफ्ट हैंड जो यहाँ पे दिया गया है मोटर में प्रयोग होता है एल एच आर या फिर फैराडे आर एच आर जो होता है राइट हैंड जो भी होता है वो जनरेटर ई एम एफ में प्रयोग होता है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आपको धूमिल टाइप से लग रहा है, लेकिन वहाँ पे जब जब भी आप मतलब जो है पीडीएफ को जब डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे आपको ऐसा नहीं दिखाई देगा। ये भी आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको लग रहा है लेकिन वहाँ पे ऐसा नहीं रहेगा। उसके बाद अंगूठे का नियम जो है दायां हाथ नियम होता है, तो ये डीसी जनरेटर को जो है यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। फिर बूस्टर का प्रयोग परेषण लाइन में सीरीज जनरेटर के साथ किया जाता है, ये भी आप देख सकते हैं। ट्रैक्शन में डीसी सीरीज मोटर का प्रयोग करते हैं, तो ये आप देख सकते हैं सभी चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है। बहुत से मतलब इसमें ऐसा नहीं कि मतलब इतना ही है, लेकिन ये शॉर्ट टाइप से आपको जो है रिव्यू करके दिखाया जा रहा है कि जिससे कि आपको मालूम चल सके जो हैंड नोट्स तैयार किए गए हैं, जो फिर से बनाए गए हैं, वो किस टाइप से हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग जो है रिवाइज इसको करके बनाए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर देखिए जो है प्राइम, ट्रांसफार्मर की प्राइमरी व सेकेंडरी दोनों स्टार स्टार या डेल्टा डेल्टा में संयोजित हो तत, हो तथा प्राइमरी व सेकेंडरी में फेज अंतर क्या होता है, या तो जीरो डिग्री होगा या तो 180 डिग्री होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा है, ए, मतलब बनाया गया है कि ट्रांसफार्मर में स्टार स्टार समान जुड़े हो तो जीरो डिग्री, अगर विपरीत जुड़े हो तो 180 डिग्री होगा। ये आप देख सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि ट्रांसफार्मर में अगर स्टार स्टार समान जुड़े हों तो जीरो डिग्री होगा, अगर विपरीत जुड़े होंगे तो 180 डिग्री होगा। फिर यहाँ पे क्या बताया गया है कि पावर ट्रांसफार्मर पूर्ण भार पर तथा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर आधे भार पर उच्चतम दक्षता प्रदान करता है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर का कार्य तेल के प्रसार तथा संकुचन से सुरक्षा प्रदान करता है। तो कंजर्वेटर जो होता है ये आपको देखना है। तो यहाँ पे देखिए जो है स्टार डेल्टा या डेल्टा स्टार के जो बीच का अंतर होता है वो 30 डिग्री होता है।
ये आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद सिंक्रोनस मोटर, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है सिंक्रोनस मोटर को लेकर। सिंक्रोनस मोटर में काफी बच्चे कंफ्यूजन में होते हैं, तो यहाँ पे देखिए जो है क्या बोला गया है, सिंक्रोनस मोटर लीडिंग लैगिंग इकाई व पावर फैक्टर पर चलती है। सिंक्रोनस मोटर, सिंक्रोनस मोटर स्थिर गति पर चलती है, ये भी आपको ध्यान देना है। सिंक्रोनस मोटर में स्लिप जो होती है वो शून्य के बराबर होती है, जीरो के बराबर होती है। सिंक्रोनस मोटर की दक्षता और पावर फैक्टर प्रेरण मोटर से बहुत अच्छी होती है। प्रेरण मतलब कौन होती है? इंडक्शन मोटर, ठीक है, इंडक्शन मोटर जो होती है उससे बहुत ही अच्छी जानी जाती है। उसके बाद देखिए आगे जो है सिंक्रोनस मोटर आर्मेचर धारा लीडिंग और लैगिंग पावर फैक्टर या अधिक होता है, मतलब इस पे पावर फैक्टर अधिक होता है, जबकि इकाई पावर फैक्टर पर आर्मेचर धारा न्यूनतम होती है। तो ये सारी चीजों को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। अब देखिए पदार्थ की पदार्थ की संरचना यहाँ पे जो है एल्यूमिनियम में जो पदार्थ की संरचना होती है आप देख सकते हैं दो, आठ और तीन होता है। तो यहाँ पे जो सह सह संयोजी बंध होता है वो इसका जो है तीन होगा। तो ऐसे करके यहाँ पे जो है सभी चीजों को बताया गया है। फिर कॉपर में देख लीजिए यहाँ पे जो है उनतीस दिया गया है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है अर्धचालक की अंतिम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। कार्बन देखिए कार्बन में जो है छः पाए गए हैं, दो चार और दो और चार पाए गए हैं। फिर जो है सिलिकॉन में जो है आप देख सकते हैं चौदह पाया गया है, दो आठ और चार पाया गया है। जर्मेनियम में बत्तीस जो है दो आठ और अठारह चार जो है पाया गया, संयोजी बंद इसके चार होंगे। तो ये देखिए जो है कुचालक की अंतिम कक्षा पूरी ये यहाँ पे जो है बताने का मतलब ये है कि दूरी भरी होती है, आठ होती है। फिर इसमें नोट, इसमें कहने का मतलब ये है कि सभी निष्क्रिय गैसें जो होती हैं विद्युत की क्या होती हैं, कुचालक होती हैं। मतलब सभी चीजों को जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सभी को यहाँ पे दर्शाया गया है। ऐसा नहीं कि बत, कहने का मतलब ये है कि पदार्थ की जो संरचना है बस इतना ही खत्म हो गया है, और भी इसके हैं, लेकिन मैं आपको शॉर्ट तरीके से इसलिए दिखा रहा हूँ। सभी चैप्टर यहाँ पे बनाए गए हैं, वो आपको जानकारी होना चाहिए। जैसे भूसंपर्कन और भूमिगत केबल, ये आप देख सकते हैं, इसके लिए जो है बड़े शक्ति केंद्र पर जीरो दशमलव पाँच ओम, छोटे शक्ति केंद्र पर एक ओम, ये सभी चीजों के यहाँ पे बताया गया है। फिर छोटे उपकेंद्र पर दो ओम, घरेलू तार स्थापना जो होता है एक ओम होता है, ये आपको देखना है। फिर यहाँ पे क्या बताया गया कि धातु की पाइप या प्लेट होती है जिसको अर्थिंग के लिए जमीन में दबाते हैं ताकि अर्थ को प्राप्त किया जा सके, उसे हम लोग क्या कहते हैं, अर्थ इलेक्ट्रोड कहते हैं। तो ये आप लोग देख लीजिए जिस टाइप से इसमें बनाया गया कि कहीं भी पूछता है एग्जाम में तो आप लोग अच्छे से कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो है आगे आगे क्या दिया गया है, डेट दिया, वह भाग जो विद्युत स्रोत से जुड़ा ना हो या विभव शून्य हो उसे हम लोग डेड के नाम से जानते हैं, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे जो है आपके सामने क्या दिया गया है, अर्थ फॉल्ट। किसी चालक तार का वह भाग जो गलती से अर्थ से जुड़ा हो उसे अर्थ फॉल्ट कहते हैं। फिर यहाँ पे क्या बोला गया है, अर्थ इलेक्ट्रोड को जोड़ने वाली जो तार होती उसे अर्ध, अर्थ लीड कहते हैं। फिर यहाँ पे अर्थिंग तार का जो आकार होता है वो आठ एस डब्ल्यू जी होता है, मतलब आठ स्टैंडर्ड वायर गेज होता है। तो ये सारी चीज़ों को बताया गया है। फिर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें बच्चों को बहुत ही कंफ्यूजन होता है और बहुत ज़्यादा मतलब इसमें जो है हैरान भी होते हैं कि बच्चे जो है, तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को हम लोग बहुत अच्छे से इसमें जो है एक्सप्लेन किए हैं। ये आप देख सकते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या बताया गया है कि एंड तथा और गेट में होता है, दो इनपुट एक आउटपुट होता है, और नॉर तथा नैंड गेट को यूनिवर्सल गेट भी कहते हैं। फिर देखिए हेक्सा डेसिमल को अल्फा न्यूमेरिक संख्या के नाम से भी जानते हैं, जिसका आउटपुट निम्न और सभी इनपुट उच्च हो उसे नैंड गेट बोलते हैं। नैंड गेट इनपुट उच्च होने पर आउटपुट ओ दर्शाता, मतलब जीरो, इसमें जो है जीरो दर्शाता है, वो नहीं रहेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है एक्स और गेट में दो इनपुट सिरे होते हैं, तो सभी चीजों को यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद देखिए ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर में जो है यहाँ पे देखिए ट्रांजिस्टर में एमीटर से निकले इलेक्ट्रॉन बेस के मध्य में, मध्य से संग्राहित तक जाते हैं, संग्राहक तक जाते हैं, ये चीजों को यहाँ पे बताया गया है। और उसके बाद पीएनपी एवं एनपी ट्रांजिस्टर के प्रतीक में तीर की दिशा एमीटर में होती है, मतलब एमीटर की तरफ होती है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ट्रांजिस्टर चिन्ह में बाहर की ओर इशारा एमीटर द्वारा किया जाता है। तो ये सभी चीजों को जो है यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। अब देखिए basic electronics, sorry basic electrician, basic electrician देखिए जो है यहाँ पे क्या बताया गया है, दो बिंदुओं के बीच धारा प्रवाह तब होता है जब उनके विभव में अंतर हो, तो ये बताया गया है। फिर यदि विभव समान हो तो कोई धारा प्रवाह नहीं होगा, यह भी बताया गया है। फिर उसके बाद देखिए एक वोल्ट बराबर एक जूल प्रति कूलाम्ब होता है, ये चीज बताया गया है। विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई क्या है, ओम मीटर या ओम सेंटीमीटर होता है। किसी परमाणु में संख्या इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों होता है। किसी द्रव्यमान की संख्या प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बराबर होता है। तो ये सभी चीजों को यहाँ पे बताया गया है, ये आप देख सकते हैं। मैं आप लोग के सामने एक डेमो के रूप में जो है इसको लेके आया था, जिससे कि बहुत से बच्चे क्या है कि अभी UPPCL की तैयारी में लगे हैं, लेकिन उनको अभी सही से मालूम नहीं कि कैसे प्रिपरेशन करना है और कैसे नोट्स बनाना है, तो उस बेस पे यहाँ पे सारा कुछ एक्सप्लेन किया गया है। बाकी फ्रेंड आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग अगर इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप लोग ले सकते हैं। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें। So thanks for watching and bye bye.